चलो कुछ सम्यक सुनते हैं। कुछ ऐसा सुनते हैं जिसमें सत्य की खुशबू हो। यह कहानी भीखू की है। भीखू एक दस साल का छोटा लड़का था जो सीजनल बिज़नेस करता था। पिताजी गुजर चुके थे और माँ भी इधर उधर छोटा मोटा काम करके अपना गुजारा चला रही थी। उसकी एक छोटी सी बहन थी, लेकिन घर का पूरा भार भीखू पर था। उस दिन भीखू एक आम की टोकरी लेकर सड़कों पर निकल गया और सबसे कहने लगा, भैया आम ले लीजिए, मेरे आम बड़े मीठे हैं। बहन जी आम ले लीजिए, मेरे आम बड़े मीठे हैं। लेकिन उस दिन न जाने भाग्य को क्या मंजूर था, किसी ने उसका कोई आम नहीं खरीदा। भीखू शाम होते होते निराश हो गया था कि घर जाऊँगा तो माँ और बहन को क्या खिलाऊँगा। लेकिन आखिरकार जब घर लौटा तो माँ और बहन को दरवाजे पर पाया। एक मुस्कुराहट के साथ माँ ने कहा, भीखू क्या लेके आया है? बहन ने कहा, भैया आज क्या खिलाओगे? लेकिन भीखू का उदास चेहरा देख माँ समझ गई और माँ ने बहन से कहा, जा बेटा मटकी से पानी भर, पी ले और सो जा। उस दिन तो सब सो गए, लेकिन दूसरे दिन भीखू फिर उसी उल्लास से उठा और आम की टोकरी लेकर निकल पड़ा बेचने को। उसने सोच लिया कि आज ज़रूर कुछ न कुछ करूँगा, लेकिन भाग्य को उस दिन भी न जाने क्या मंजूर था, उसका एक आम नहीं बिका। भीखू की हालत है ना, इंडिया में कई लोगों की होती है। जब ये मॉल और ये बड़े बड़े ग्रोसरी शॉप्स नहीं थे, तब भीखू जैसे कई लोगों का पेट रोड की कमाई से भर जाता था। लेकिन आज न जाने कितनों के घर चूल्हे बंद हो गए हैं, कितनों के घर में बच्चे बिलख रहे हैं भूख से जब से ये मॉल बने हैं। जरा सोचिएगा। फिर भीखू घर लौटा और माँ ने उसका उदास चेहरा देख समझ गई। बहन से कह दिया, जा बेटा मटकी से पानी निकाल कर पी ले और सो जा। दो दिन की भूख में नींद आती है? न भीखू सो पाया, न माँ सो पाई, न वो बहन सो पाई। लेकिन मरता क्या करता, सुबह फिर उठा और वही टोकरी लेकर निकल पड़ा सड़कों पर और सोच लिया कि आज किसी न किसी की मिन्नतें कर मैं ये आम जरूर बेचूँगा, पैर पड़ने पड़ेंगे तो पड़ूँगा, लेकिन ये आम जरूर बेचूँगा और कुछ न कुछ लेके आऊँगा। भीखू एक सेठ जी के पीछे लग गया और सेठ जी से कहने लगा, बाबूजी मेरा परिवार भूखा है, कुछ तो ले लीजिए, कुछ तो दया कीजिए हम पर। सेठ जी ने भीखू की हालत देखी, तीन दिन के भूखे चेहरा कैसा होता है। बस उन्हें लगा कि शायद ये सच बोल रहा है और सेठ जी ने फटकर से सौ की नोट निकाली और कहा कि ये ले बेटा।
भीखू ने कहा, ये तीस के है सेठ जी, मैं छब्बीस लगा लूँगा, लेकिन मेरे पास छुट्टे नहीं है। सेठ जी ने कहा, तेरे पास छुट्टे नहीं है? भीखू ने कहा, छुट्टे होते तो शायद चाय भी पी पाते। सेठ जी ने कहा, कोई बात नहीं, मेरा घर सामने है 101 नंबर का मेरा फ्लैट है, ये आम वहाँ रख जा और छुट्टे कराकर मुझे दे जाना। भीखू बड़ा खुश हुआ, वो भागा, आम की टोकरी सेठ जी के घर पर रख दी और वहीं एक पान के गल्ले की दुकान थी। वहाँ भाग के उसने कहा, भैया भैया, जल्दी जल्दी छुट्टा दे दीजिए। भैया भी भीखू को रोज सड़कों पर भागते देखता था, उसे भी मालूम था कि भीखू दो दिन से कुछ भी बेच नहीं पा रहा है। उसने भी दूसरे ग्राहकों को अटेंड करने के पहले फटाक से उसके लिए छुट्टे निकाले और दे दिए। भीखू ने हिसाब लगाया, छब्बीस रुपए अपने पॉकेट में रखे और बाकी के पैसे हाथ में लिए वो भागने लगा सड़कों पर। यह सोच सोच के खुश था कि आज आज माँ को भरपेट खाना खिलाऊँगा, आज बहन को कुछ मीठा खिलाऊँगा। बस इसी भाव उल्लास में वो भागे जा रहा था, भागे जा रहा था कि अचानक अचानक सामने से एक ट्रक आई और भीखू का एक्सीडेंट हो गया। भीखू लहूलुहान हो गया। एक्सीडेंट भी इतना भयंकर हुआ कि उसे सरकारी हॉस्पिटल में ताबड़तोड़ लोग लेके गए। जाँच पड़ताल पर उसकी माँ का पता चला। माँ और बहन भागी भागी आई और डॉक्टर ने कह दिया कि भीखू कुछ ही समय का मेहमान है। कुछ देर बाद भीखू ने आँख खोली। आँख खोलते ही उसने अपनी माँ को देखा और समझ गया कि मैं ज़्यादा देर ज़िंदा नहीं रहूँगा। उसने अपनी मुट्ठी खोलकर माँ को वो पैसे दिए कि माँ, ये पैसे पान की गल्ले के बाजू में एक अपार्टमेंट है और वहाँ ये सेठ जी का 101 नंबर का फ्लैट है। ये उनके पैसे हैं, ये उन्हें लौटा देना, ये हमारे नहीं है। मैं तुम्हारे लिए तो ये पैसे लाया हूँ। उसने अपने जेब में से वो पैसे छब्बीस रुपए निकाल कर माँ को दिए कि माँ, सेठ जी के पैसे ज़रूर लौटा देना। और फिर कुछ ही देर बाद भीखू ने दम तोड़ दिया। भीखू के सामने इतनी बड़ी ज़रूरत थी, वो चाहता तो वो पूरे पैसे रख सकता था, लेकिन उसने उसने सोचा कि किसी का विश्वास नहीं टूटना चाहिए। मेरी माँ भले किस हालत में हो, उसके पास कुछ भी नहीं है, वो गरीब है, फिर भी उसने सेठ जी को पैसा लौटाने को मुख्यता दी। इसे कहते हैं सत्य।
परमात्मा भी हमें यही कहते हैं कि सत्य की राह पर चलो। उसकी माँ भी इतनी खुददार थी, इतनी वैल्यू से भरी हुई थी कि उसने अपनी बेटी को कहा कि बेटा, मैं इधर कार्यक्रम का काम संभालती हूँ, तुम जाओ पहले, ये सेठ जी को पैसे लौटा के आओ। बेटी भागी भागी गई वहां और वॉचमैन से मिन्नतें करने लगी कि भैया मुझे सेठ जी से मिलना है। वॉचमैन ने कह दिया, आज सेठ जी का मिजाज बहुत गर्म है, अभी थोड़ी देर पहले आए थे, कह रहे थे इन गरीबों पर विश्वास करने लायक नहीं है। एक भिखारी आया था आम की टोकरी लेकर बेचने के लिए, छब्बीस रुपए की जगह मैंने उसे सौ रुपए छुट्टे कराने को दिए थे, लेकिन अभी तक घंटों बीत गए लेकिन छुट्टे का कोई पता नहीं है। अब किसी भिखारी को अंदर आने मत देना। सेठ जी ये कह के गया, इसलिए मैं तुम्हें अंदर नहीं जाने दूंगा। बेटी ने बहुत सारी मिन्नतें की, तब वॉचमैन को उस पर दया आ गई। उसने कहा, जा जा, लेकिन भागती हुई जाना और भागती हुई आना। बहन भागी भागी ऊपर गई और कहा, सेठ जी, सेठ जी। सेठ जी को उसका चेहरा देखकर ही गुस्सा आ गया। उसने कहा, वॉचमैन कहाँ चला गया? अभी तो मैंने उससे कहा था कि एक भी भिखारी को ऊपर आने मत देना। लड़की भी खुददार थी। उसने कहा, भिखारी किसे कह रहे हो सेठ जी? मैं भिखारी नहीं हूं। सेठ जी ने कहा, अभी एक लड़का आया था, आम की टोकरी देकर गया, मेरे सौ रुपए खाकर चला गया है। क्या विश्वास करूं ऐसे लोगों पर, वो भी दस साल का मुझे लूटने बैठा है। लड़की ने कहा, सेठ जी वो bikhu था, मेरा भाई था, और ये लीजिए आपके छुट्टे। सेठ जी ने कहा, वो क्यों नहीं आया? बहन ने कहा, वो भगवान जी के घर कुछ लेने गया है मेरे लिए। माँ कहती है जल्दी लेकर कुछ आ जाएगा। सेठ जी समझ गए। सेठ जी ने फिर पॉकेट में से सौ की नोट निकाली, लेकिन लड़की ने कहा, माँ ने कहा है पैसा देकर आना, लेकर नहीं। और वो उल्टे पांव भागते भागते घर लौट गई। यह कहानी हमें यह सिखाती है कि हमें भी अपने कर्तव्य के प्रति वफादार रहना है। परमात्मा कहते हैं, आप अगर देश के नागरिक हो तो देश की तरफ वफादार रहो। अगर आप किसी के पिता हो तो अपने बच्चे की तरफ अपना रोल पूरा अदा करो। अगर आप कोई मैनेजर हो या किसी ओहदे पर हो तो अपना कर्तव्य पूर्ण रूप से करो। यही सत्य है और हमें भी इसी राह पर चलना है। अगर रास्ते पर bikhu जैसा कोई मिल जाए ना, उसकी मदद जरूर करना, क्योंकि bikhu जैसे कई लोग हैं जो न जाने गरीबी के कारण दम तोड़ देते हैं। धन्यवाद।